दोस्तों, White House वह स्थान है जहां अमेरिका के राष्ट्रपति रहते हैं। White House को अमेरिकी आर्किटेक्ट जेम्स होप ने डिज़ाइन किया था। White House की नींव अक्टूबर सत्रह सौ बानवे में रखी गई थी और इसको बनाने में आठ साल का समय लगा था। दोस्तों, White House के जैसी दुनिया में दो इमारतें और बनाई गई हैं। इनमें से एक फ्रांस में और दूसरी इमारत आयरलैंड में बनाई गई है। White House के अंदर कुल 132 कमरे और इसके साथ साथ 412 दरवाजे, एक खिड़कियां, 28 अंगूठी, 8 सीढ़ियां, 35 बाथरूम और 3 लिफ्ट बनाई गई है। अगर आप White House को देखने के लिए जाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको छः महीने पहले आवेदन देना पड़ता है। दोस्तों, White House को आप बिल्कुल फ्री में ही देख सकते हैं, इसके लिए आपको पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं होती। लिंकन और कैनेडी ये दोनों अमेरिका के ऐसे राष्ट्रपति थे जिनकी पत्नियां White House में प्रवेश करते समय अपने अपने एक एक बच्चे को खो दिया था। दोस्तों, White House की इमारत छः मंजिला बनाई गई है और इसके अंदर दो बेसमेंट, दो फ्लोर और बाकी सारे फ्लोर और अमेरिका के राष्ट्रपति के रहने के लिए बनाए गए हैं। White House के अंदर एक tennis court, jogging track, swimming pool, movie theatre और बाउलिंग लेन बनाया गया है। White House में अमेरिकी राष्ट्रपति थॉमस जेफरसन के द्वारा बनाई गई आज भी पत्थर की दीवारें हैं। White House में राष्ट्रपति और प्रथम महिला को उनके भोजन, प्रसाधन, ड्राई क्लीनिंग सहित अन्य सभी चीज़ों के लिए चार्ज किया जाता है। दोस्तों, निर्माणाधीन White House के दौरान राष्ट्रपति जॉर्ज Washington अपने कार्यालय में होते थे। बता दें कि Washington कभी भी राष्ट्रपति भवन में नहीं रहे। ऐसा बताया गया है कि वह White House में एक हफ्ते में लगभग पैंसठ हज़ार चिट्ठियाँ आती है और एक दिन में 2500 से 3500 फ़ोन कॉल्स आते हैं। इनके अलावा 1000 फैक्स और लगभग एक लाख ईमेल आते हैं। White House में पांच फुल टाइम शेफ काम करते हैं। भवन के अंदर 140 मेहमानों के एक साथ रात्रि भोजन की व्यवस्था भी है। 1814 में ब्रिटिश आर्मी ने बर्निंग ऑफ Washington घटना के समय White House की दीवारों को नुकसाना नुकसान पहुंचाना चाहा था। White House के अगल बगल इतनी हरियाली है कि हम यहाँ के वातावरण को 100 प्रतिशत पॉल्यूशन फ्री कह सकते हैं। White House के अंदर प्रेस रूम ठीक नीचे एक स्विमिंग पूल है और बत्तीसवें राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने यह पूल पोलियो थेरेपी के लिए बनाया था। इसके बाद सैंतीसवें राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन ने यहाँ प्रेस रूम बनवा दिया।
इसके बाद 2007 में कमरे को फिर से डिज़ाइन किया गया। White House परिसर में एक बंकर भी मौजूद है जो किसी भी मुसीबत के वक्त अमेरिकी राष्ट्रपति, उनके परिवार और स्टाफ को सुरक्षित रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। White House आज जहां पर खड़ा है वहां पर एक ज़माने में जंगल पहाड़ था। अमेरिका की आज़ादी के करीब पंद्रह साल बाद Washington शहर पहाड़ी और जंगल के बीच गिनती के कुछ लोगों का बसेरा था। सत्रह सौ नवासी में अमेरिकी कांग्रेस ने नई राजधानी बसाने का फैसला किया। हालांकि 200 से अधिक साल के इतिहास में White House के नक्शे में कुछ बदलाव जरूर हुए हैं, लेकिन मोटे तौर पर White House का नक्शा आज भी वही है जैसा कभी एक ज़माने में हुआ करता था। इस नक्शे के मुताबिक White House के पूरब की तरफ मनोरंजन के लिए एक इमारत है। दक्षिण की तरफ तीन पार्लर है, ग्रीन, ब्लू और रेड पार्लर। इन्हीं पार्लरों में White House की पहचान ओवल डिज़ाइन वाला दफ्तर है। पश्चिम की तरफ राजकीय डाइनिंग हॉल है। उत्तर की तरफ वो इमारतें हैं जहां राष्ट्रपति का परिवार रहता है। 1812 के युद्ध में ब्रिटिश फौज ने Washington पर कब्जा कर लिया था। इसके बाद उन्होंने White House को भी आग के हवाले कर दिया था। आग के वो निशान आज भी White House पर पुती कई परतों के नीचे मिल जाते हैं जब इसका रंग रोगन किया जाता है। White House के विध्वंसक के फौरन बाद ही राष्ट्रपति जेम्स मरोन ने White House के पुनर्निर्माण का आदेश दिया था। इसके बाद से White House अमेरिकी राष्ट्रपतियों का स्थायी निवास है। सफ़ेद बलुआ पत्थर से जॉर्जियन शैली में बना है White House. John Adams के कार्यकाल से ही यह अमेरिकन राष्ट्रपतियों का सरकारी आवास भी है। White House वास्तव में पचपन हजार वर्ग फीट क्षेत्र में बना हुआ है। जमीन से इसकी ऊंचाई सत्तर फीट है, जबकि चौड़ाई 170 फीट है, गहराई पिचासी फीट है। यह 18 एकड़ जमीन पर स्थित है। White House के बाहरी दीवारों को पेंट करने के लिए 570 गैलन रंग की जरूरत पड़ती है। गौरतलब है कि उन्नीस सौ चौरानवे में पेंट का खर्च दो लाख तिरासी हज़ार डॉलर यानी कि एक करोड़ बहत्तर लाख रुपए से ज़्यादा था। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।